क्या आपको पता है कि पटना का हनुमान मंदिर एक महीने में एक लाख किलो से भी ज्यादा naivedyam बेच, बेच देता है? क्या आपको पता है कि पटना के महावीर मंदिर को एक महीने में कितना चंदा आता है? क्या आपको पता है कि पिछले तीन महीनों में पटना का महावीर मंदिर इतने पैसे कमा चुका है जितना कोई आदमी आईआईटी कर कर, डॉक्टरी कर कर, इंजीनियरिंग कर कर, विदेश जाकर भी नहीं कमा सकता है। आज मंगलवार का दिन है और अब हम एक सुबह सुबह रिपोर्ट पढ़ रहे थे। रिपोर्ट इतना शानदार था कि लगा आपको बताया जाए, ये बताया जाए कि पटना का महावीर मंदिर एक महीना में एक लाख किलो से भी ज्यादा लड्डू बेच देता है। मंदिर न्यास के जो सचिव हैं kishoreKunal, उनके मुताबिक जो तिरुपति में बालाजी का मंदिर है उसके बाद अगर कोई मंदिर सबसे ज्यादा लड्डू की बिक्री करता है तो वो पटना का महावीर मंदिर है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे, मंगलवार का दिन भी है और आपको हम ये बताएंगे कि पटना के महावीर मंदिर में एक महीने में कितने का लड्डू बेचा जाता है, कितना पैसा दान में उनको आता है, कितने भक्त आते हैं और उन पैसों का क्या होता है। अब नमस्कार, मेरा नाम prashant rai है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। पटना का महावीर मंदिर इतना फेमस है जैसे ऐसा कोई व्यक्ति पटना में नहीं होगा जो पटना के महावीर मंदिर में नहीं गया हो। कोरोना का जब लॉकडाउन हुआ था तो सारे मंदिरों को पूरे देश में बंद कर दिया गया था और उसके बाद जब पटना का महावीर मंदिर खुला तो भक्तों का तांता लग गया। अब तो ऐसा हाल है कि सप्ताह के सातों दिन अगर आप वहां सुबह सुबह चले जाएंगे तो आपको लाइन में लगकर दर्शन करना पड़ेगा। और इसी को लेकर मीडिया में एक रिपोर्ट आई है। रिपोर्ट ये कहती है कि आजकल एक महीने में जो पटना का महावीर मंदिर है वो एक महीने में एक लाख किलो से ज्यादा का लड्डू बिक्री कर रहा है। अगर आपको एग्जैक्ट डेटा में इंटरेस्ट है तो हम आपको वही बता देते हैं। अप्रैल महीने में पटना का महावीर मंदिर जो naivedyam लड्डू बेचता है वो एक लाख अठारह हजार नौ सौ छियालीस किलो उन्होंने लड्डू बेचा है। अगर हम बात मई की करें तो मई महीने में naivedyam की लड्डू की जो बिक्री हुई है वो एक लाख सोलह हजार छह सौ अंठानवे किलो हुई है। अगर हम जून महीने की बात करें जो अभी चल रहा है तो पंद्रह दिनों का आंकड़ा ये है कि लमसम साठ हजार किलो लड्डू बेच दिया गया है। मतलब ये कि ए-, प्रति महीने एक लाख किलो से भी ज्यादा लड्डू सिर्फ पटना का एक महावीर मंदिर से लोग खरीद रहे हैं, प्रसाद के रूप में वहां चढ़ाते हैं और अपने घर ले जाते हैं। अब अगला सवाल ये कि पटना के हनुमान मंदिर को कितना दान आता है। सुनकर आप एकदम भौचक्के रह जाएंगे। पिछले ढाई महीने में पटना के हनुमान मंदिर को एक करोड़ बारह लाख तिहत्तर हजार सात सौ तेरह रुपया का दान आया है। अगर ये प्रतिदिन के हिसाब से आप निकालेंगे तो प्रतिदिन लमसम डेढ़ लाख रुपए पटना के महावीर मंदिर में लोग चढ़ा रहे हैं। हम जब भी बात भगवान की करते हैं तो हमारे देश में दो पक्ष आता है। पहला पक्ष ये कहता है कि आपको अपनी आस्था पर काम करने का, अपनी आस्था को रखने का पूरा भरोसा है, लेकिन एक पक्ष रहता है जो कहता है कि मंदिर मत जाइए, मस्जिद मत जाइए, चर्च मत जाइए, आप अपना आस्था छोड़ दीजिए और जो पैसा से आप दूध खरीदते हैं, प्रसाद खरीदते हैं, वो पैसा गरीबों को खिलाइए। इसी बीच ये रिपोर्ट आना कहीं ना कहीं ये साबित करता है कि आज भी लोग अपने भगवान के प्रति आस्था रखे हुए हैं। और जिस तरीके से patna mahavir mandir पूरा बिहार में फेमस है, बिहार के बाहर से भी कई लोग आते हैं। अगर आपका कोई रिश्तेदार बाहर रहता होगा तो जरूर कहता होगा कि पटना से naivedyam ले आना। और ये डेटा आप तक पहुंचाना इसलिए जरूरी था ताकि आपको भी मालूम चल सके कि प्रति महीना naivedyam की बिक्री एक लाख किलो से ज्यादा की है। और अगर हम प्रतिदिन के दान की बात करें तो वो लमसम डेढ़ लाख रुपए है। डेढ़ लाख रुपए आईआईटीएन का सैलरी नहीं होता है भाई साहब, और डेढ़ लाख रुपए प्रतिदिन पटना के महावीर मंदिर में लोग चढ़ा जाते हैं। इसमें एक और उसमें जिक्र किया गया था, वो बता देते हैं, जो मंदिर न्यास के सचिव हैं kishor kunal, वो कहते हैं कि जो उनका आय होता है मंदिर का, उसका चार प्रतिशत वो लोग बिहार राज्य धार्मिक न्यास बोर्ड को देते हैं और उसके तहत वो लोग ये दान कर देते हैं ताकि वहां का जो डेवलपमेंट का काम है वो चल सके। और kishor kunal जी का ये दावा है कि अगले एक महीने में, अगले मतलब अगर इस, अरे अगले कार्यकाल में कोरोना का जो लॉकडाउन है वो नहीं लगता है तो ये लोग एक करोड़ रुपए अपने चार प्रतिशत आय का देंगे। आप सोचिए कि एक पटना का महावीर मंदिर कितना ज्यादा रेवेन्यू जनरेट कर रहा है naivedyam बेचकर दान में। और आप दान का जो विस्तृत जानकारी है वो जानना चाहते हैं तो वो भी आपको बता देते हैं। सिर्फ रुद्राभिषेक करवाया गया है, उसमें बीस लाख अड़सठ हजार आठ सौ तेईस रुपए ढाई महीने में आए हैं सिर्फ रुद्राभिषेक में। अगर हम बात करें कि जो कर्मकांड होता है, ढाई महीने में कर्मकांड में पैसा आया है छियानवे लाख सड़सठ हजार एक सौ अठहत्तर रुपए। और इसके अलावा कई ऐसे फंड है जिसमें पैसा आता है। एक और खास बात है पटना के महावीर मंदिर की, patna mahavir mandir में आपको और गाड़ी का पूजा करवाना है, कर्मकांड करवाना है, रुद्राभिषेक करवाना है, हवन करवाना है, तो वहां पर एक पर्ची कटता है। आप पर्ची कटवाइए और उसके बाद आपको कोई भी ना प्रसाद का पैसा देना है, ना पंडित जी का पैसा देना है, ना किसी को मिडिल मैन के तौर पर पैसा देना है पूजा करवाने के लिए। मतलब वहां की जो चाक चौबंद है, वहां का जो व्यवस्था है वो बहुत टाइट है। और इसीलिए कहा जाता है कि पटना का महावीर मंदिर जिस तरीके से भक्तों के बीच में फेमस है वो आंकड़ों में भी झलक रहा है। एक महीने में एक लाख किलो से ज्यादा लड्डू और ढाई महीने में सवा करोड़ अगर रेवेन्यू आ रहा है तो आप समझिए कि भक्त अपने भगवान के पास कितना जाते होंगे और वो कितना समर्पित है। बाकी ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं, जानकारी कैसी लगी बताइएगा। बाय, मेरा नाम prashant rai है, आप janta junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।